नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मोटिवेशन my motto की दुनिया में। मैं हूँ आपकी दोस्त Pragati Vishwa और लेके आई हूँ फिर से एक छोटी सी कहानी, एक ऐसी कहानी जो देगी आपको एक नई नज़र और एक नया नज़रिया ज़िंदगी को बेहतर जीने का। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की कहानी है एक राजा की। इस राजा की चार रानियाँ थी। राजा के लिए चारों रानियाँ बहुत ही ज़्यादा खास थी, लेकिन राजा सबसे ज़्यादा प्यार करता था अपनी चौथी रानी को। राजा हमेशा उसे महँगी से महँगी चीज़ें लाके दिया करता था, जिससे वो रानी हमेशा खुद को सजाने और संवारने में बिज़ी रहा करती थी। राजा की तीसरी रानी बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी और उसे दिखावा करने की बहुत आदत थी, तो वह अक्सर आसपास के लोगों में दिखावा करती थी। राजा की दूसरी रानी बहुत ही दयालु, शांत और समझदार थी। राजा जब भी किसी समस्या में होता था, अपनी दूसरी रानी के पास जाता था और ये रानी झट से राजा की समस्या को सुलझाया करती थी। इसके बाद बारी आती है राजा की सबसे पहले नंबर की रानी की। राजा के लिए ये रानी सबसे ज़्यादा ईमानदार थी। हमेशा इसी कोशिश में रहती थी कि किस तरह से राजा के मान और सम्मान को बढ़ाया जाए, लेकिन फिर भी राजा सबसे कम ध्यान इसी रानी पर दिया करता था। एक बार राजा बीमार हो गया और उसे पता चला कि कुछ ही दिनों में वो मर जाएगा। राजा ये सोचकर काफी परेशान रहने लगा और सोचने लगा कि क्यों ना वो अपने साथ किसी प्यारी रानी को लेके चले, जिससे कि मरने के बाद भी किसी न किसी का साथ उसे बना रहे। यही सोचकर उसने सबसे प्यारी रानी, चौथी रानी को बुलाया और उससे पूछा कि क्या वो मरने के लिए उसके साथ तैयार है। ये कहकर राजा ने अपनी चौथी रानी की तरफ़ देखा। रानी ने मना कर दिया और चुपचाप बिना कुछ कहे वहाँ से चली गई। राजा को बहुत दुख हुआ। राजा ने तीसरी रानी को बुलाकर भी यही सवाल पूछा। तीसरी रानी ने मना कर दिया और कहा कि ज़िंदगी बहुत सुंदर है, अगर राजा मर जाता है तो वो दोबारा शादी करेगी और अपनी ज़िंदगी को खुशी खुशी जिएगी। इसके बाद राजा ने अपनी दूसरी रानी को बुलाकर भी यही सवाल पूछा। दूसरी रानी जो बहुत समझदार थी, उसने राजा से कहा कि वो चाहकर भी इस मामले में राजा की कोई मदद नहीं कर सकती। ये सुनकर राजा बहुत ही ज़्यादा निराश और हताश हो गया। राजा इसी दुख और निराशा में बैठा था कि पीछे से एक आवाज़ आई और उस आवाज़ ने कहा कि मैं आपके साथ चलूँगी जहाँ भी आप कहेंगे। राजा ने मुड़ के देखा तो हैरान हो गया।
ये थी राजा की पहली वाली रानी। उसे देखने से लग रहा था कि वो बहुत ज़्यादा बीमार है, बहुत ही ज़्यादा दुखी है। इस रानी ने कहा राजा से कि आप जहाँ जाएँगे मैं आपके साथ चलूँगी, आप जिस हाल में रहेंगे मैं आपके साथ रहूँगी, पर मैं किसी भी हालत में आपका साथ नहीं छोड़ूँगी। ये सारी बातें सुन के राजा को अपनी भूल का एहसास हुआ। उसे पता चला कि जो सबसे ईमानदार रानी थी उसी को लेकर वो ज़िंदगी भर भुलावे में रहा। आप जानते हैं दोस्तों, हम सब की ज़िंदगी में भी ये चार रानियाँ या ये चार सखियाँ होती हैं। अब आप में से बहुत सारे लोग सोचेंगे कैसे, तो मैं आपको बताती हूँ। चौथी रानी का मतलब है शरीर, यानी कि बॉडी। पूरी ज़िंदगी हम अपने शरीर को महँगी महँगी चीज़ों से सजाने में, संवारने में लगे रहते हैं, लेकिन जब मौत आती है तब सबसे पहले ये शरीर ही हमारा साथ छोड़ जाता है, वो भी बिना कुछ कहे, चौथी रानी की तरह से। तीसरी रानी का मतलब है धन दौलत। जब तक इंसान जिंदा रहता है वो इसी धन दौलत से दिखावा करता है, लोगों में शान बनाता है, लेकिन जैसे ही इंसान की मौत होती है ये धन दौलत किसी और का हो जाता है। दूसरी रानी का मतलब है हमारे दोस्त, रिश्तेदार और पड़ोसी। ये हमसे कितना भी प्यार क्यों ना करें, हमारे लिए कितना भी अच्छा क्यों ना चाहें, लेकिन जैसे ही इंसान की मौत आती है ये सारे पीछे छूट जाते हैं। इनका साथ सिर्फ चिता तक ही रह जाता है। पहली और सबसे ईमानदार रानी का मतलब है हमारी आत्मा। हमारी आत्मा हमारे साथ सफर करती है। हम जहाँ जहाँ जाते हैं हमारी आत्मा वहाँ वहाँ हमारे साथ रहती है। हमारी आत्मा ही हमारे अच्छे और बुरे कर्मों का बोझ उठाती है, उसका फल भोगती है, और हम सब भी इसी राजा की तरह से इसे भूले रहते हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहूंगी कि जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सबसे ज़्यादा ईमानदार है, यानी कि हमारी आत्मा, हमें हमेशा उसके उत्थान के लिए, उसके कल्याण के लिए काम करना चाहिए। इसलिए हमें ज़िंदगी में हमेशा अच्छे कामों को करना चाहिए और कभी भी अपनी आत्मा और आत्मा की सच्चाई को नहीं भूलना चाहिए, वरना ज़िंदगी भर हम ख्वाहिशों का पीछा करेंगे और मरने के बाद खाली हाथ ही रह जाएंगे। तो दोस्तों, आज के वीडियो के बाद मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अपनी पार्टनर सबसे ईमानदार आत्मा को कभी नहीं भूलेंगे। अगर हाँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में नंबर वन ज़रूर लिखिएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।